हेलो स्टूडेंट्स, क्लास है BSc part third, paper हम पढ़ रहे थे सेकंड, कौन सा, सम्मिश्र विश्लेषण। ठीक है, देखो लास्ट क्लास में आ, मैंने फर्स्ट यूनिट कंप्लीट कर दी। ठीक है, फर्स्ट यूनिट वहाँ पे कंप्लीट होती है और मुझे नहीं लगता वहाँ पे कुछ उसमें बताने का है। मेन जो था उसमें वो था हमारे पास एक तो सीमा, सातत्यता और अवकलनीयता सम्मिश्र फलनों की, और दूसरा था विश्लेषिक फलन। जो मोर इंपॉर्टेंट था वो था विश्लेषिक फलन और प्रसमवादी फलन। यानी अगर आपको पेपर में क्वेश्चंस आएगा तो मेनली आपको क्वेश्चन या तो विश्लेषिक फलन में से मिलेगा या प्रसमवादी फलन में से मिलेगा। यानी आपको या तो पूछ लेगा कि बताइए यह फलन विश्लेषिक है या नहीं है, या आपसे प्रमेय पूछ लेगा, प्रमेय में जैसे आपसे सिद्ध पूछ लेगा कि कौशी रीमान समीकरण को सिद्ध कीजिए, या फिर ध्रुवीय रूप में कौशी रीमान समीकरण को सिद्ध कीजिए, या ये क्वेश्चन पूछेगा। या आपसे पूछेगा प्रसमवादी फलन का कि आपको अगर कोई फलन दे दिया यू एक्स वाई, तो आपसे पूछ लेगा कि उसका प्रसमवादी फलन क्या होगा। मेन यही है। बाकी जो परिभाषा मैंने लिखाई है इतना टेंशन मत लेना, उनके उतना क्वेश्चन नहीं आते, मिलेगा क्वेश्चन लेकिन आपको ऑप्शन आप ऑप्शन जो मिलेंगे दूसरे करने के, उसमें आपको सीमा, सातत्यता, अवकलनीयता और दूसरा आपके पास क्या बोलते हैं उसको, नियमित फलन या विश्लेषक फलन, या फिर आपको प्रसमवादी फलन में से एक क्वेश्चन कंफर्म मिल जाएगा, तो आपके नंबर कहीं नहीं जाने। ठीक है, आज मैं स्टार्ट कर रहा हूँ सेकंड यूनिट। कौन सी unit? Second unit. Second unit का नाम है सम्मिश्र समाकलन। सम्मिश्र समाकलन, कॉम्प्लेक्स इंटीग्रेशन। कॉम्प्लेक्स इंटीग्रेशन क्या होता है देखो, सम्मिश्र समाकलन कि जैसे आप आ, समाकलन करते हो, आपने वास्तविक में तो समाकलन बहुत किए होंगे कि y कोई फलन दे रखा था, उसका x के सापेक्ष क्या करना था, समाकलन करना था, ऐसे क्वेश्चन आपने बहुत किए। लेकिन अब क्या है, हम सम्मिश्र में भी क्या होते हैं, समाकलन करते हैं। सम्मिश्र में समाकलन कैसे होता है वो हम देखते हैं। क्यों? क्योंकि सम्मिश्र में थोड़ा सा समाकलन जो होता है वो अलग होता है। वो क्यों अलग होता है? क्योंकि सम्मिश्र में हमें पता है सम्मिश्र संख्या जो होती है वो दो भागों से मिलकर बनी होती है, एक वास्तविक भाग और एक काल्पनिक भाग। तो ऑब्वियसली उसमें जो समाकलन होगा वो भी अलग ही होगा, ऐसा तो है नहीं कि वास्तविक की तरह हो जाए। तो कैसे होता है वो बताएंगे, कुछ परिभाषाएं इसमें पहले वो लिखाएंगे, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे क्या होता है क्या नहीं होता। ठीक है, तो परिभाषा आप लिखाऊंगा मैं, फिर समझाऊंगा। सबसे पहले लिखते हैं अंतराल का विभाजन। ठीक है, इसको मिटा रहा हूँ मैं पूरे को क्योंकि थोड़ी बड़ी डेफिनेशन है। अंतराल का विभाजन, तो एक आज आज तो हम डेफिनेशन ही लिखेंगे क्योंकि काफ़ी अच्छी डेफिनेशन है, परिभाषा है, पहले वो लिख लेते हैं, समझेंगे, उसके बाद देखेंगे क्या होता है, क्वेश्चंस कैसे करते हैं। देखो, अंतराल का विभाजन, अंतराल का विभाजन। क्या होता है देखो अंतराल का विभाजन, माना एक सतत वक्र, माना एक सतत वक्र सी का समीकरण निम्न है। क्या है? जेड टी बराबर X T plus I Y T. यही होता है हमारे पास। हमारे पास कोई सम्मिश्र सम्मिश्र संख्या जो होती है उसी टाइम में होती है, वास्तविक भाग और काल्पनिक भाग, एक्स प्लस आई वाई। लेकिन यहाँ पे वक्र की बात कर रहा है तो टी ला दिया कि जैसे जैसे टी बदलोगे आप तो वक्र भी क्या होता, बदलता चला जाए। कोई समीकरण ये है और टी कहाँ कर रहा है, अल्फा, यानी किसी अंतराल में बिलोंग कर रहा है। इस अंतराल, इस अंतराल अल्फा बीटा में एन माइनस वन मध्यवर्ती बिंदु, मध्यवर्ती बिंदु T naught, T one, T two, T N minus one प्रविष्ट करके इसे प्रविष्ट करके इसे एन उपअंतरालों एन उपअंतरालों टी के माइनस वन टी के में विभाजित करते हैं, में विभाजित करते हैं जो असमिका को संतुष्ट करते हैं, जो असमिका को संतुष्ट करते हैं। यानी अल्फा बराबर T naught less than T one less than T two less than T N minus one less than T N is equals to beta. समुच्चय पी, समझाऊँगा अभी परिभाषा क्या करिए, लिखा देता हूँ। समुच्चय P T naught T one T N minus one, sorry T N ही लिख लो, टी एन को अंतराल, को अंतराल अल्फा बीटा का विभाजन कहते हैं। देखो इसका मतलब क्या है, मैं पूरा इसको परिभाषा को छोड़ो, परिभाषा में ये कह रहा है कोई वक्र है और इसका अंतराल ये दे रखा है अल्फा बीटा, तो एन माइनस वन मध्यवर्ती बिंदु, यानी इनके बीच में क्या है एन माइनस वन बिंदु है, कौन से, T naught T one T two N T N minus one, प्रविष्ट करके इसे एन उप अंतरालों में विभाजित किया जाता है। यानी कैसे कि जैसे आपके पास ये क्यू है, ठीक है, यहाँ पे अल्फा है और ये बीटा है, आपको ये अंतराल दे रखा था, ठीक है, आपने क्या किया इसमें ही नंबर ले लिए T naught T one T two, इस टाइप से जाते जाते आपके पास क्या हो गए टी एन माइनस वन, और ये कौन सा नंबर हो गया टी एन हो गया। तो ये कह रहा है कि अगर इनका आप इसका अंतराल बना दो, एक अंतराल ये बना दो, एक अंतराल ये बना दो, इस टाइप से अंतराल बनाते चले जाओ आप, तो ये क्या होता है हमारे पास किसी भी अंतराल का विभाजन होता है, जहाँ पे इस कंडीशन को और ये जो समुच्चय होगा टी नोट से लेके टी एन तक जो हमारे पास होंगे वो क्या कहलाएंगे, अंतराल को विभाजित करते हैं ये वाले। दोबारा रिपीट कर देता हूँ, इनका मतलब ये हुआ कि अगर आपके पास कोई अंतराल है अल्फा बीटा, ठीक है, इनके बीच में आपने क्या लिया, पॉइंट्स ले लिए T naught T one T two से लेकर टी एन माइनस वन तक, और आपने क्या किया एक अंतराल ये बना दिया अल्फा टी नॉट, एक अंतराल टी नॉट टी वन बना दिया, एक अंतराल टी टू टी, हाँ अपने उपअंतराल है ये, आपने क्या बनाई है उपअंतराल बनाया टी वन टी टू, ऐसे ही टी टू टी थ्री होगा, टी थ्री टी फोर होगा, इस टाइप से करके आपने क्या बना दिए उपअंतराल बना दिए। तो इनको क्या बोलते हैं हम, अंतराल का विभाजन। इसको क्या बोलते हैं हम, अंतराल का विभाजन। ये होता है हमारे पास अंतराल का विभाजन, और कुछ नहीं है यहाँ पे। चलिए आगे बात करते हैं। अब आता है चाप कलनीय, वक्र सी का चाप कलनीय, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, छोड़ो। अब आती हैं कुछ महत्वपूर्ण परिभाषाएं, कौन कौन सी देखो, कुछ महत्वपूर्ण परिभाषाएं लिखा रहा हूँ मैं जो आपको पता होना चाहिए। एक दो बार आई हैं पेपर में, बस ज़्यादा बार नहीं आई, कभी पूछी नहीं जाती, आपको क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है, पर परिभाषा आपको समझ नहीं आई है तभी आप क्वेश्चंस कर पाओगे, नहीं तो समझ में नहीं आएंगी। देखिए कुछ महत्वपूर्ण परिभाषाएं, पहली है जॉर्डन चाप यानी जोरदार चाप, पहली है इंग्लिश में बोलते हैं इसको Jordan curve, Jordan arc, sorry curve नहीं आर्क। क्या कहती है, पहले परिभाषा लिखते हैं। यदि टी के प्रांत में, यदि टी के प्रांत में टी के एक से अधिक एक से अधिक मान के लिए, मान के लिए, मान के लिए समीकरण जेड टी बराबर X T plus I Y T संतुष्ट होता है, संतुष्ट होता है तो वह बिंदु, तो वह बिंदु, तो वह बिंदु जेड चाप का, जेड चाप का बहुल बिंदु है, बहुल बिंदु है। एक ऐसा सतत चाप, एक ऐसा सतत चाप जिसमें बहुल बिंदु ना हो, जिसमें बहुल बिंदु ना हो, जोड़दार चाप कहलाता है। यानी इस परिभाषा का मतलब ये हुआ, ये कह रहा है कि यदि टी के प्रांत में टी के एक से अधिक मान के लिए, ये वाली, यानी इसका मतलब ये हुआ कि टी के जैसे आपका कोई प्रांत है, टी का जो प्रांत है आपके पास, उसमें से आपने क्या किया कि ये जो समीकरण है ये टी के एक से ज़्यादा मानों के लिए क्या कर रही है, सेटिस्फाई कर रही है। यानी जैसे मान के चलो आपने टी बराबर वन रखा और ये इक्वेशन सेटिस्फाई हो गई, यानी बराबर आ गई। टी बराबर टू रखा तब भी सेटिस्फाई हो गई, थ्री रखा तब भी सेटिस्फाई हो गई, यानी एक से ज़्यादा बिंदुओं के लिए अगर ये सेटिस्फाई हो जाती है तो ये क्या कहलाता है हमारे पास, बहुल बिंदु कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं, बहुल बिंदु। एक ऐसा सतत चाप जिसमें बहुल बिंदु ना हो, यानी इसका मतलब ये हुआ कि जोड़दार चाप उसको कहते हैं कि जो आपको समीकरण दी हुई हो, जो आपको समीकरण दी हुई हो वो सिर्फ टी के किसी एक बिंदु के लिए क्या होनी चाहिए, सेटिस्फाई होनी चाहिए, एक से ज़्यादा बिंदु के लिए सेटिस्फाई नहीं होनी चाहिए। अगर वो एक से ज़्यादा सेटिस्फाई हो गई, एक से ज़्यादा बिंदुओं के लिए सेटिस्फाई हो गई, तो वो क्या कहलाएगा, उसका बहुल बिंदु कहलाएगा। और जोड़दार चाप ये कहता है कि हमें बहुल बिंदु चाहिए ही नहीं, तो हमें बहुल बिंदु कब नहीं मिलेगा, जब वो अगर टी के एक ही बिंदु के लिए क्या करेगा, सेटिस्फाई करेगा, ठीक है, तो उसको बोलते हैं हम जोड़दार चाप। तो समझ में आया, जोड़दार चाप का मतलब ये है कि ऐसा सतत चाप जिसमें हमारे पास क्या नहीं हो, बहुल बिंदु ना हो, तो उसको हम क्या बोलते हैं, जोड़दार चाप बोलते हैं। अब आता है नियमित चाप। अब आता है नियमित चाप, दूसरी परिभाषा है, चलो नीचे लिख लेते हैं, नियमित चाप यानी रेगुलर आर्क, इंग्लिश में रेगुलर आर्क बोलते हैं, नियमित चाप।
जोड़दा वक्र समीकरण जेड टी बराबर X T plus I Y T का वह भाग जिसके का वह भाग जिसके बिंदु जेड पर बिंदु जेड पर फलन एक्स टी वाई टी एवं एवं sorry X T Y T X dash T एवं वाई डैश टी एक मानी हो, एक मानी हो एवं बीटा के लिए सतत भी हो तो भी हो तो वह नियमित चाप कहलाता है। वह नियमित चाप कहलाता है। यानी इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपके पास कोई जोरदार वक्र, जोरदार वक्र जोरदार यानी जॉर्डन वक्र दे रखा है, समीकरण इसको क्या कर रहा है, वह भाग जिसके बिंदु जेड पर फलन X T Y T X dash T Y T एक मानी हो। यानी इसका मतलब ये हुआ कि एक्स टी वाई टी और इनके पूरक भी अगर आप निकालोगे वो क्या करें, सिर्फ एक ही मान हमें दे रहे हो, टी के कुछ भी वैल्यू डालो, टी की कुछ भी वैल्यू डालो, आप हमेशा क्या दोगा, एक ही मान देगा वो। तो हम क्या बोलेंगे, उसको बोलेंगे नियत, नियमित चाप बोलेंगे। उसको क्या बोलेंगे हम, नियमित चाप। ठीक है, उसको क्या बोलेंगे, नियमित चाप। अगली परिभाषा है कंटूर। कंटूर, अगली परिभाषा लिखते हैं कंटूर। ठीक है, क्या होती है देखो, एक ऐसा जोरदार वक्र जिसमें, एक ऐसा जोरदार वक्र जिसमें परिमित संख्या में, परिमित संख्या में नियमित चापों को, नियमित चापों को लगातार मिलाया गया हो, लगातार मिलाया गया हो तो वह तो वह वक्र कंटूर कहलाता है, तो वह वक्र कंटूर कहलाता है। यानी इसका मतलब ये हुआ कि जैसे ये कह रहा है एक ऐसा जोड़दार वक्र जिसमें परिमित संख्या में नियमित चापों को लगातार मिलाया गया हो। जैसे आपके पास एक वक्र ये रहा, एक वक्र ये है और एक वक्र ये है, आप इन तीनों को मिला दो तो क्या बनेगा, इस टाइप से बनेगा। तो ये क्या कहलाएगा हमारे पास, कंटूर कहलाएगा। ये कहलाएगा कंटूर। यानी आपने क्या किया, ये नियमित चाप है, एक मानी फलन है ये सारे, ठीक है। तो अगर इनको सबको एक साथ मिला दोगे तो वो क्या कहलाएगा हमारे पास, कंटूर कहलाएगा। वो क्या कहलाएगा हमारे पास, कंटूर, ठीक है। चलिए, वह क्या कहलाएगा हमारे पास, कंटूर। यानी कंटूर ये कहता है कि अगर आप दो तीन नियमित ग्राफों को एक साथ मिला दो परिमित संख्या में, ऐसा नहीं अनंत नियमित ग्राफों को मिला, कुछ तीन ग्राफ को मिला दिया, पांच ग्राफ को मिला दिया, दस को मिला दिया, तो हम क्या कहेंगे, वो क्या कहलाएगा हमारे पास, कंटूर कहलाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करेंगे हम, इसके क्वेश्चंस देखेंगे, कुछ प्रमेय भी हैं इसकी, वो देखेंगे। तो आज की क्लास में यही खत्म करता हूँ। तो नेक्स्ट क्लास में हम देखेंगे कि और हमारे पास कॉम्प्लेक्स इंटीग्रेशन के क्वेश्चंस कैसे होते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.